हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं Jalebi, वो भी घर पर। ये मार्केट से भी अच्छी बनकर तैयार होती है। अगर आपका Jalebi खाने का मन करे तो आप इसे घर पर आराम से बना सकते हैं। अगर आप इसे प्रॉपर मेज़रमेंट से बनाएँगे तो बिल्कुल परफेक्ट आपकी Jalebi बनकर तैयार होती है। ये देखिए हमारी Jalebi कितनी Crispy बनी है और कितने अच्छे से शुगर एब्जॉर्ब किया है इसने। और चलिए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करेंगे। आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना ताकि आपकी Jalebi बिल्कुल परफेक्ट बने। यहाँ चाशनी बनाने के लिए मैंने एक छोटे मुँह का भगोना लिया है और थोड़ा गहरा लेना है ताकि हमारी जो Jalebi है वो अच्छे से डीप हो जाए। और मैं इसमें डाल रही हूँ डेढ़ कटोरी के करीब चीनी। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी थ्री फोर्थ कटोरी के करीब पानी। हम इसी कटोरी से मेज़रमेंट करेंगे अपने मैदे का भी और चीनी का भी और पानी का भी। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ टी स्पून के करीब इलायची पाउडर। अगर आपके पास पाउडर नहीं है तो आप इलायची को क्रश करके भी डाल सकते हैं, इससे हमारी Jalebi पे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन पिंच के करीब ऑरेंज फूड कलर, ये ऑप्शनल है। इतने हमारी चाशनी तैयार हो रही है, हम अपनी Jalebi का बैटर प्रिपेयर कर लेते हैं। यहाँ एक बोल में हम एक कटोरी मैदा ले रहे हैं और इसी कटोरी से हमने चीनी का मेज़रमेंट किया था। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून के करीब घी। घी डालने से हमारी Jalebi जो है वो बहुत Crispy बनती है। और यहाँ पर इंस्टेंट फर्मेंटेशन के लिए हम इनो का यूज़ कर रहे हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करने से क्या होता है, हमारी Jalebi बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। ये देखिए हमारा घी इसमें बिल्कुल मिक्स हो गया है। देखिए कितने अच्छे से मिक्स हुआ है। और अब हम इसमें धीरे-धीरे पानी डालकर इसका एक बैटर बना लेंगे। हम करीब आधी कटोरी के करीब इसमें पानी डालेंगे और ध्यान रहे हमें पानी को एक साथ नहीं डालना है, वरना हमारे मैदे में लम्स बन जाएँगे। और करीब इसे एक से दो मिनट तक हम बहुत अच्छे से फेंटेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे, जिससे हमारी Jalebi बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारा बैटर बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है हमारे बैटर की और इससे हमारी Jalebi बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। इधर हमारी चाशनी भी तैयार हो गई है। हमें अपनी चाशनी को ज़्यादा पकाना नहीं है, बिल्कुल सिल्की हमारी बनी है चाशनी। और अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे।
चलिए अब हम अपनी Jalebi बनाना स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पर बिल्कुल फ्लैट तली का पैन लिया है। आप चाहें तो कढ़ाई का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे हमें बिल्कुल फ्लैट तली का लेना है, जिससे हमारी Jalebi बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। और मैं अब इसमें घी डाल रही हूँ। हमें इसमें घी करीब पौन इंच के करीब डालना है। हमें इसमें घी ज़्यादा फिल नहीं करना है। आप चाहें तो इसे ऑयल में भी बना सकते हैं। और हमें अपने ऑयल को बिल्कुल परफेक्ट गरम करना है। ठंडे अगर हम घी में अपनी Jalebi को डालेंगे तो हमारी जल और यहाँ मैं अपने बैटर फिल करने के लिए एक पॉली का यूज़ कर रही हूँ। इसे हम ग्लास में लगा देंगे और हम इसे धीरे धीरे करके अपने बैटर को इसमें डाल लेंगे। हमें आधा ही फिल करना है, ओवर हमें इसे नहीं फिल करना है। अगर आपके पास पाइपिंग बैग है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं और इसे हम आगे से कट कर देंगे। Jalebi घी में डालते ही एकदम फूलने लगी। अगर हमारा घी ठीक से हल्का गर्म रहता है तो हमारी Jalebi चपटी बनती है और वो शुगर सिरप को भी एब्जॉर्ब ढंग से नहीं कर पाती है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट Jalebi बन रही है हमारी और इसे हम अच्छे से अलट पलट करके सेक लेंगे। ये देखिए हमारी Jalebi दोनों तरफ से अच्छे से सेक गई है और अब हम अपनी Jalebi को निकाल कर चाशनी में डाल देंगे और हम इसको अच्छे से अलट पलट करके चाशनी में अच्छे से डीप कर लेंगे। हम एक मिनट के लिए डीप करेंगे और फिर अपनी Jalebi को चाशनी से निकाल देंगे।
और अब हम एक से दो मिनट में ही अपनी Jalebi को निकाल लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से शुगर एब्जॉर्ब करी है हमारी Jalebi ने। और अब ऐसे ही करके हम अपनी सारी Jalebi को बना लिए हैं। ये देखिए हमारी Jalebi एक कटोरी मैदे में कितनी सारी बनकर तैयार हुई है और कितनी परफेक्ट बनी है हमारी Jalebi. आप इस recipe को एक बार ट्राई ज़रूर करना। I hope you like my video. Please like, share and subscribe. Thank you.